कर इस वीडियो में हम आपको कर्वेचर के बारें बताएं कर्वेचर क्या होता हैं किया आप देख रहे हो ज़ब कर स्लिए हैं मीलTo काड़ा के किशी पॉइंट पर कितना गुमाव है ज़ी कर्वेटर कहलाता है पंद है कपने टीड होता है इसके बारे महां इसमें study करेंगे यह है definition definition में माना कि यह कोई आपका डायग्राम है 6.2 यह आप पी और क्यों इस कारों के उपर दो बिंदू है इस पेपर आपने नॉर्मल ड्रा किया तो यह जो अभी लंब है एन बिंदू पर मिलते हैं जो जो क्यों पी की तरफ टेंट्स अप्रोच करेगा एन जो है सीग की साइड में एन पी जो है सीग की साइड में जाता है तो यह जो सीग पी है यह तो कहलता है कि सेंट्र ओफ करवे चाब और सीग तो क्या अगलाएगा सेंट्र ओफ करवेच्चर और सीपी जो है यह कहलाता है रेडियस ओफ करवेच्चर पी क्यों यह जो आपके चाप है आर्क है इसको यदि हम यू मिला दें सीदे लाइन से पी क्योंती इसकी कोड कहलाती है जीविया जो कहते हैं कोड और करवेच्चर फेर देखो एक फर एक वाल फीर इसको समझो यह कोई कारव है अब यह कोए कांड जाय इस पर डोधिन्दों आपने कि आपका नॉर्मल है कि अफिट करके दिया यह नॉर्मल जो है आपके ला मिलते है यह का सैंट्र बिंदू है सी के नदर है कारो क्यों पिक की तरह स्टेंड करेcom आप्रोज करेगा देनक में जाता है तो सितो क्यालाता है सेंट्र अव कर्वेचछ और शीप क्यालाता है रेडियस और विट और और ढुछ यह क्या माlläता है कोड़ पर है तुम कैलाता है, वन आपोन रो क्या कहलाएगा, कर्वेचर कहलाता है, वन आपोन रो इसका कर्वेचर कहलाएगा, यही कर्वेचर is reciprocal to radius of कर्वेचर, तुम, अब खार्मला, यदि आपके पास radius of कर्वेचर निकालने के फार्मले क्या है, अगर आपका संबंद S और साई में हैं, S is equal to function of साई, तो रो जो होगा, रो होता है, radius of कर्वेचर, यह होता है, D S upon D psi, D S upon D psi, ठीक है, यही जो नेज समीकान है, आपकी इंटिन्सिक उक्वेचर जो हैं, उसमें जो रो होता है, उसके लिए, जो रो होगा, आपका, वो होता है, वो होता है, D S upon D psi, ठीक है, radius of कर्वेचर, यह दि आपका फार्मूला, Cartesian form में है, आपके, y is equal to fx, तो उसके लिए, radius of कर्वेचर क्या फार्मूला होगा, Cartesian formula for radius of कर्वेचर, वकरता तिर्जा के लिए, कार्वेचर के सूर्ता, यह दि आपके पास को इक्वेशन है, y is equal to fx, हम जानते हैं कि dy by dx is equal to tangent psi होता है, दोनों साइड में x के साप x, differentiation करने पर, आउकलन करने पर, d to y by dx के is equal to sex square psi, d psi by dx आ जाएगा, is equal to d to psi, sex square psi, d psi by ds into ds upon dx, आपने जो है, इसको, इसको आप लिख सकते हो, d psi by dx को लिख सकते हो, d psi by ds into ds by dx, ठीक है, इस जो आपका है, ss कर जेगा, आपका d psi by dx आजेगा, sex square का लिख सकते हो, one plus tangent square, और, तो क्योंकि ds upon d psi rho होता है, तो d psi by ds का जाएग, one upon rho, plus into, ds upon dx का मान जाता है, one plus dy by dx का square, सारे का root, देखो, यदी, यह आपके पास को तिर्भुज है, यह एंगल आपका है, psi, यह आपके पास ds है, यह dy है, यह, यह dy है, यह dx है, यह ds, तो tangent psi हो जाएगा, आपके पास dy by dx, यह आपके पास ds by dx जो आएगा, formula ds square is equal to dy square, plus dx square और dx के जिए आप कॉम्बन निकाल ले होगे, यह आपके पास जाएगा, 1 plus dy by dx का square, और सारे का root, dy by dx square is equal to 1 upon rho, और dy by tangent psi का मान के आपके, आपके दी आपके दी आपके दी आपके दी आपके दी आपके दी आपके, 1 plus dy by dx का square, सारे की पावर 3 by 2 upon d2y by dx के, तो यह रो निकालने का, radius of curvature ज्याद करने का एक formula होगे, यदि आपका function x is equal to 5y हो, तो उस case में rho जाएगा, आपके पास, 1 plus dx by dy का square, सारे की पावर 3 by 2 upon d2xy dy square, इस formula के उपयोग से हम जो है इसके आल कर सकते हैं,